एपिसोड स्टार्ट होते हैं अरेल को देखते हैं जो स्टडी कर रहा होता है और उस बुक को बंद करते हुए बोलते हैं कि ओह तो इस तरह इस वर्ल्ड के अंदर मैजिक का यूज़ किया जाता है। मैंने थ्योरी को समझ लिया है तो क्या मुझे भी एक बार ट्राई करना चाहिए? फिर दिया के बारे में सोचने लगता है कि कैसे वो मैजिक करती थी। फिर वो अपने आँख बंद करके मेडिटेट करने लगता है और उसके चेस्ट के ऊपर एक सर्कल बन जाता है। तभी अरेल अपनी आँखें खोलता है और एक लाइट को दिखाया जाता है और वो बोलता है कि वाह, ये ग्रेट, मुझे अपने पिछली लाइफ में प्रोफेशनल कहने के बजाय अब मुझे इस लाइफ के अंदर मैजिक में प्रोफेशनल कहना चाहिए। सीन कटता है कुछ दिन बाद और हमें बताया जाता है कि ये है इंडोनेशिया का कैपिटल। अरेल यहाँ आया हुआ रहता है और बोलता है कि ओ तो ये लोग यहाँ पर रहते हैं, आयरन फैक्ट्री ड्वार्फ का दुकान। आशा फॉर्म में रहती है और बोलती है कि उन कमीनों की जगह यहाँ पर है। तो अरेल अपने मन में सोचता है कि तुम इस तरह बोलना बंद करो कि तुम्हें अथी चोर डाकू का घर मिल गया है। फिर वो लोग अंदर की ओर जाने लगते हैं। आशा बोलती है कि अगर आपसे फिर से उन लोगों ने रूड तरीके से बात किया तो मैं पूरे इस बिल्डिंग को। तो अरेल उसको रोकते हुए बोलते कि नहीं, ऐसा तुम कुछ नहीं करोगे, हम लोग यहाँ काम से आए हैं, प्रॉब्लम हो सकता है। तो वो बोलते हैं ठीक है, मैं समझ गई। वो लोग अंदर की ओर जा रहे होते हैं तभी अरेल को एक गर्म चीज़ का एहसास होता है और बोलता है कि आह, ये कितना गर्म है, मुझे अभी से यहाँ से निकल जाने का मन कर रहा है। तभी वहाँ पे एक बंदा आता है और बोलता है कि welcome welcome, मेरा नाम बेन है और मैं अपने मास्टर के अंदर पंद्रह साल से काम कर रहा हूँ, चलिए प्लीज़ मैं आपको गाइड करता हूँ कि हमारे मास्टर कहाँ पर है। फिर वो लोग एक रूम के पास पहुँच जाते हैं और वो बेन बोलता है कि मास्टर अंदर में है। तरल बोलता है कि हम्म। तभी हम देखते हैं उसी ड्वार्फ को और वो बोलता है कि ये बच्चे, तुम्हारा लेटर मुझे काफ़ी टाइम हो गया मिले हुए, मैं सोच रहा था कि तुम अभी यहाँ पर आए हो। अरेल बोलता है उस ड्वार्फ से, तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हें लेटर मिलेगा और मैं उसी टाइम आ जाऊंगा? वो ड्वार्फ बोलता है ठीक है, लेकिन इस बार तुम्हें क्या चाहिए? तो अरेल बोलता है कि पिछली बार क्रिकेट से इस बार अलग है, तो अच्छे से सुनो, मैं चाहता हूँ कि तुम में से आधे लोग मेरे साथ स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट करें। तो वो ड्वार्फ मना करते हुए बोलता है कि नहीं, मैं रिफ्यूज़ करता हूँ किसी ऐसे पर्सन के लिए जिसने अभी तक एक घूंट भी नहीं लिया, ऐसा लगता है कि तुम अभी नशे में हो बच्चे। अरेल बोलता है पहले तुम मेरी पूरी बात तो अच्छे से सुन लो, मैं चाहता हूँ कि तुम फाइलिया के अंदर अपना एक ब्रांच बनाओ, ऑफकोर्स मेरे एम्प्लॉय के रूप में, और मैं पूरा खर्चा करूँगा। वो ड्वार्फ गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि यही तो मैं नहीं चाहता हूँ कि उस जैसी ठंडी जगह पे कौन ही अपना ब्रांच खोलना चाहता है और हमारे लिए पैसा कोई मायने नहीं रखता। अरेल सोचता है कि मुझे पता है कि तुम पे पैसा काम नहीं करेगा। फिर उस ड्वार्फ से बोलता है कि एक स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में क्या है, मैं तुम्हें टेक्नोलॉजी दूंगा जिसको मैंने खुद ही खोजा है और वो है डेमेंसिक स्टील। और ये बात सुन के वो ड्वार्फ हैरान हो जाता है। तो वो ड्वार्फ बोलता है अरेल से, तुमने ऐसे कैसे किया, क्या उस बच्चे डेमन ने तुम्हें इसके बारे में बताया था? फिर सोचने लगता है अरेल उसके बारे में और वो बोलता है कि क्या आपको पता है कि यहाँ पर ड्वार्फ कैसे आए? वो लोग एक रेल मेटल को खोजने के लिए यहाँ पर आए क्योंकि उनके होम टाउन में वो नहीं मिल सका। अरेल बोलता है कि ओह रियली, और मैं समझ सकता हूँ कि हमारे पास दूसरे कॉन्टिनेंट के तुलना में ज़्यादा खदानें हैं, तो वो ऐसी डेमन बोलते हैं कि क्या ये वंडरफुल बात नहीं है। डेमन आगे बोलता है कि कैपिटल के अंदर वो लोग काम करते हैं क्योंकि वो लोग कॉन्टिनेंट के अंदर एक होप के साथ आए थे, क्योंकि वो लोग डेमिक स्टील थी बनाना चाहते थे। प्रेजेंट का सीन अरेल बोलता है कि ये तो कुछ भी नहीं है, अगर तुम मेरे अंडर काम करोगे तो तुम ऐसे पहले पर्सन बनोगे जो तुम्हें अलग अलग टेक्नोलॉजी देखने मिलेगा। ड्वार्फ बोलते हैं क्या सीरियसली? अरेल अपने मन में सोचते हैं अरे देखो उस कमीने ड्वार्फ को, उसने टेक्नोलॉजी का नाम सुनते ही अपने बात करने का तरीके को बदल दिया। अरेल बोलता है कि मेरे पास नॉलेज है और तुम्हारे पास स्किल, अगर हम दोनों ये दोनों को मिला दे तो ये तो डैमेज स्टील कुछ नहीं है, ये बिल्कुल एक टॉयलेट पेपर जैसा हम लोग इसको खींच सकते हैं। ड्वार्फ बोलता है कि मैं मानता हूँ कि वो इतना ही बढ़िया है जितना तुम बता रहे हो, लेकिन कंडीशन क्या है? अरेल बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे अंडर दस साल काम करो। तो ड्वार्फ बोलता है कि नहीं तीन साल। तो अरेल बोलता है कि नहीं नौ साल। तो वो ड्वार्फ बोलता है कि बच्चे क्या तू मजाक कर रहा है, चल पाँच साल ना उससे ज़्यादा। तो अरेल बोलता है ठीक है ना उससे कम। फिर वो दोनों हाथ मिलाते हैं। अरेल बोलता है कि हमने बहुत अच्छा एग्रीमेंट किया है। तो वो ड्वार्फ बोलता है ठीक है मैं दूसरों को बताऊंगा, तुम मुझे बस एक महीना दो। तो अरेल बोलता है ठीक है। फिर वो लोग वहाँ से जाते हुए अरेल बोलता है अपने मन में, मैं इस जर्नी से बहुत थक गया हूँ, तो क्या मुझे उसका यूज़ करना चाहिए? और बोलता है ऑफकोर्स मैं ज़रूर करूँगा। सीन शिफ्ट होता है और देखते हैं कानिया को। कानिया बोलते हैं कि मैं सोच रही हूँ कि अरेल अपने रूम से हाल फिलहाल से निकल नहीं रहा है। तो सीना बोलते हैं कि हाँ जब से वो कैपिटल से आए वो अपने जर्नी से पूरे थक गए, तो इसलिए वो अपने रूम से निकल नहीं रहे। सीना बोलती है कि हाँ। कानिया बोलते हैं लेकिन वो एक वीक से अपने रूम से निकल नहीं रहा। फिर दरवाज़ा खोलती है और बोलती है लगता है कि मुझे खुद ही जाकर चेक करना होगा। फिर वो वहाँ से भागने लगती है और अरेल के रूम के पास जाती है और उसे ठुकठुकाती है तो खुलता नहीं है, तो वो रूम को खोल देती है और बोलती है कि अरेल क्या तुम ठीक हो, अगर तुम बीमार हो तो भी वो कुछ देख के हैरान हो जाती है और देखते हैं कि दिया अरेल को मस्त अपने मैजिक की मदद से खाना खिला रही होती है और वो देख के हैरान रहती है। कानिया दिया बोलती है अरेल से लॉर्ड अपना मुंह खोलिए, तो वो भी अपना मुंह खोल लेता है और अरेल आगे बोलते हैं अपने शिष्य से नोना क्या आप भी मुझे ज्वाइन करने के लिए यहाँ पर आए हैं। फिर दिया अपने मैजिक का यूज़ करती है और अरेल को हवा में उड़ा देती है और कानिया देख के हैरान हो जाती है। फिर अथी दिया अपने अरेल के कपड़े को चेंज करती है और अरेल तो पूरा लेजी में रहता है आलसी में। और फिर उसके बाद कानिया को भी हवा में उड़ा देती है और दोनों को डाइनिंग टेबल के ऊपर बैठा देते हैं और कानिया हैरान रहती है। और अरेल बोलता है कि दिया जैसा कि मैजिक एक्सपेक्टेशन था बहुत अच्छा, तो वो बोलती है कि थैंक यू माय लॉर्ड. और वो दिया बोलते हैं कि लॉर्ड अपना मुंह खोलिए, वो बोलते हैं कि हाँ। कानिया तो बस ऐसे देख के हैरान रहती है और अरेल बोलते हैं अपने शिष्य की नोना क्या आप खाना नहीं खाएंगे, अगर खाना नहीं खाएंगे तो खाना ठंडा हो जाएगा।
कानिया बोलती है कि अरेल क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम कुछ गड़बड़ कर रहे हो? तो अरेल बोलते कि नोना आपका क्या मतलब है कि मैं कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ, सब ठीक तो है। फिर खा पी के डकार मार देता है और बोलता है कि आह मैं थक गया हूँ और मुझे नींद आ रही है, क्या मुझे सोने से पहले नहाना चाहिए? और ये बात सुन के कानिया तो और पूरे गुस्से में आ जाती है। तभी मेंशन के अंदर ब्लास्ट होता है और बोलता है कि अरे क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम बहुत ज़्यादा कर रहे हो? और उसके बाद देखते हैं दिया और कानिया को जो एक जगह बैठे हुए रहते हैं और तीनों आशा सीना और कानिया बैठे हुए रहते हैं और कानिया बोलते हैं कि अरे हमें तुमसे कुछ बात करनी है।
अरेल बोलते हैं, क्या ये कुछ ज़्यादा ही सीरियसली है? फिर तभी सीना अधिकानिया के कान में कुछ कहने लगती है जो मेरे समझ के बाहर है और वो बोलते हैं कि हाँ हाँ। तभी अरेल बोलता है, दिया से क्या तुम्हें लगता है कि वो लोग किस बारे में बात कर रहे हैं? तो दिया बोलती है कि नहीं, मुझे भी नहीं पता। तभी कानिया टेबल के ऊपर हाथ मारती है और अरेल डर जाता है और कानिया बोलते हैं कि अरेल अरेल तुम्हें नहीं लगता है कि तुम मैजिक के ऊपर कुछ ज़्यादा ही रिलाई कर रहे हो? तो अरेल सुन के हैरान हो जाते हैं और बोलते हैं कि हूँ। फिर वो बताने लगता है कि दिया वो अपने अच्छे से काम करती है और सीरियसली होकर काम करती है और बहुत अच्छे से काम करती है। तो कानिया बोलते हैं कि यही तो प्रॉब्लम है, मेरा ओपिनियन कुछ और है अरेल, क्या तुम खुद ही अकेले घूम सकते हो अरेल? अरेल भी एकदम कॉन्फिडेंटली होकर बोलते हैं कि नोना सच में मैं अकेले बाथरूम जा सकता हूँ। तो उसकी नोना बोलती है कि यही तो प्रॉब्लम है अरेल, और पता नहीं ये लोग क्या बातें कर रहे हैं। सीना बोलती है अरेल से, हम सुन रहे कि आप सभी काम करने के लिए ज़्यादा मैजिक के ऊपर रिलाई कर रहे हैं। तो आशा बोलती है कि हाँ, और आप बहुत दूर जा रहे हैं अरेल यहाँ निम। अरेल बोलते हैं लेकिन मुझे तो सब ठीक लग रहा है। फिर दिया से बोलते हैं कि दिया क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है? तो दिया भी अपने सर हिलाते हुए बोल देती है कि नहीं। तो वो बोलता है कि क्या तुम लोगों ने देखा उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है? तो वो तीनों गुस्सा करते हुए बोलते हैं कि नहीं, आप ये नहीं कर सकते, ये बिल्कुल नहीं हो सकता। आशा दिया के पास जाती है और बोलते है कि ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे फ़र्क ना पड़ता होगा। फिर बोलती है कि दिया का बिहेवियर यही प्रॉब्लम है, और दिया से बोलती है कि तुम बिना झिझक के अरेल को बाथरूम में कैसी उनकी हेल्प कर सकती हो। चलो हम मानते हैं कि ये ठीक लग सकता है क्योंकि ये सब तुम कैसल के अंदर कर रही हो, लेकिन लेकिन तुम यही सब काम यदि कैसल के बाहर करोगी तो दूसरे देख के क्या सोचेंगे। अरेल इमेजिन करते हुए बोलते कि नहीं नहीं मैं ऐसा क्यों करूँगा। फिर बोलते कि वेट, लेकिन एक बार ट्राई करने में क्या जाता है। तीनों गुस्सा करते हुए बोलते कि अरेल, तो अरेल बोलते कि नहीं मैं तो मजाक कर रहा था। फिर कानिया बोलते हैं कि अरेल मैं तुम्हें ऑर्डर देती हूँ तुम्हारी बड़ी बहन के रूप में कि अब से तुम कुछ टाइम तक मैजिक का यूज नहीं करोगे, तुम्हें फॉरबिडन किया जाता है। तो अरेल सुन के हैरान हो जाते हैं और बोलता है अरेल अपने मन में मैजिक के ऊपर फॉरबिडन। तो देखते हैं दिया को, वो तो ज़्यादा शौक रहती है अरेल से, बोलते हैं कि ये तो मेरे से भी ज़्यादा शौक है, और वो दिया बोल रही होती है क्या तो इसका मतलब है मुझे अब से जॉब से निकाला जाता है। तो अरेल बोलता है कि ओ ये बात है, इसलिए ये इतना शौक थी। कानिया दिया के पास जाती है, ऑफकोर्स बोलती है कि नहीं तुम्हें जॉब से नहीं निकाला जाता है, तुम्हें दूसरे जॉब पे रखा जाएगा। और अरेल अपने मन में सोचता है कि क्या सच में मेरी लाइफ स्टाइल इतनी गलत थी, और बोलता है कि लेकिन ये गलत कहाँ हुआ। फिर वो सोचने लगता है और वो अथी दिया बोलती है अरेल से कि क्या आपको वो बुक चाहिए। तो अरेल बोलता है कि हाँ मुझे वो बुक चाहिए क्योंकि मैं अपने हाइट की वजह से वो बुक को नहीं ले पा रहा हूँ। वो दिया बोलती है ठीक है। फिर दूसरा सीन में अरेल बैठा हुआ रहता है, खा रहा होता है, और दिया बोलती है कि क्या आप चाहते हैं कि मैं आपको ऐसे उठाते हुए आपके रूम के पास लेके जाऊं। तो अरेल बोलता है कि हाँ चलने में पैर दर्द देता है, प्लीज़ तुम मुझे उठा के ही लेके चलो। और बोलते हैं कि इस तरह मैं लेजी बन गया। फिर वो हैरान हो जाता है और बोलते हैं कि ओ गॉड, ये सब अंत में इस तरह ख़त्म होना था। मैजिक सच में डरावना है और दूसरे सोचेंगे कि मैं डिसेबल हो गया, मतलब मैं लंगड़ा लुल्ला हूँ। कानिया बोलते हैं कि अरल से अगर तुम ज़्यादा मैजिक के ऊपर रिलाई करोगे तो तुम ज़रूर बीमार पड़ सकते हो। तो अथी दिया बोलते हैं कि नहीं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वो बताने लगती है कि जब भी मैं अरेल को हवा में उड़ाती थी और कोई मैजिक करती थी तब मैं अपने मैजिक से अरेल के बॉडी के अंदर अपने मैजिक को फ्यूज़ करती थी और उनके बॉडी को एकदम फिट एंड फाइट रखती थी। ये बात सुन के दोनों हैरान रहते हैं। अरेल सोचता है कि इसलिए मुझे गुदगुदी होती थी। फिर अथी कानिया बोलते हैं कि जैसा कि मैजिक से एक्सपेक्टेशन था दिया, लेकिन तुम अरेल को एक बच्चे की तरह बिगाड़ रही हो, इसलिए तुम्हारा जॉब को किसी और मैजिशियन के साथ चेंज किया जाता है। तभी वो दिया बोलती है कि नहीं, मैं इसे रिफ्यूज़ करती हूँ। और दिया बोलते हैं कि मैं एक ही साइड हूँ और मैं अरेल लॉर्ड के ही साइड रहूँगी और मैं दूसरे मैजिशियन से ज़्यादा इन्फॉर्म्ड हूँ और मुझे इन्फॉर्म का मतलब नहीं पता। अरेल उसकी बातें सुन के हैरान हो जाता है और अपने मन में सोचता है, ऐसा लगता है कि नोना ने दिया को एक मैजिशियन होने के रूप में उसके प्राइड को ठेस पहुँचाया है। तभी उनके बीच आशा आती है और बोलती है कि ये सब पॉइंटलेस बातें हैं और कानिया को ऐसा कहने का तुमसे कोई मतलब नहीं था, लेकिन तुम अरेल का पर्सनल मैजिशियन होने के ऊपर ज़ोर क्यों दे रही हो? दिया कुछ बोलती नहीं है। अरेल अपने मन में सोचता है कि यहाँ दूसरे जॉब में भी एकदम सेम ही सैलरी है, लेकिन वो ऐसा क्यों कर रही है?
और
मुझे लाड प्यार से भी कॉन्वेक्ट भी नहीं हो रहा है, लेकिन एक मिनट वेट। अरेल सभी से बोलते हैं कि गाइस क्या तुम्हें नहीं लगता है कि तुम लोग कुछ भूल रहे हो और यह सब मेरे डिसीजन के ऊपर है? तो कानिया बोलती है दिया से कि इसमें कोई तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता है, तुम्हें मुझे मनाना होगा, कन्वेक्स करना होगा। तो अरेल बोलता है कि क्या तुम लोग क्या बातें कर रहे हो? दिया भी एकदम सीरियस होते हुए बोलते हैं कि हाँ, क्योंकि आप मेरे लोट के इतनी बड़ी बहन हो तो मैं ज़रूर करूँगी। तो अरेल बोलता है कि नोना वो मेरी एम्प्लॉय है, क्या तुम भूल गई? वो लोग अरेल की बातें को फुल्ली इग्नोर मार देते हैं और अरेल बोलता है कि ठीक है, जैसा तुम्हें लगता है तुम वैसा ही करो।
फिर
कहानियाँ बहुत सारे पेपर्स वर्क्स ला देती है और बोलती है कि अरेल बचपन से स्मार्ट है, अगर तुम्हें उसके साथ रहना है तो तुम्हें भी स्मार्ट होना चाहिए। तो अति दिया बोलती है कि ठीक है। फिर वो अपने मैजिक से सारा पेपर वर्क को कंप्लीट कर देती है। दिया हैरान हो जाती है। अरेल बताता है अपने मन में ही, मैं पहले से उसको अपने आधे काम देता हूँ तो क्या वो पहले से स्मार्ट नहीं होगी? कानिया बोलती है ठीक है मैं हार मानती हूँ, लेकिन सेकंड टेस्ट खाने का कॉम्पिटिशन, और तुम्हें पता है कि अरेल खाने के टाइम पे बहुत से नखरे करते हैं और तुम्हें उसके खाने के बारे में पता होना चाहिए कि वो क्या क्या खाता है। तो वो बोलती है कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर वो अपने सूट बूट में तैयार होकर खाना बनाने लगती है अपने मैजिक की हेल्प से और वो खाना बना के पूरी तरह से तैयार भी कर देती है। और वो बोलती है कि जैसे एरल को पसंद है मैंने वैसे ही खाना बनाया है। और ये देख के तो पूरी तरह से हैरान हो जाती है। फिर वो लोग खाने को भी टेस्ट करते हैं, खाने को भी खा के वो पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं, बोलते हैं कि ये बहुत डिलीशियस है। अरेल भी उस खाने को खाता है और बोलता है कि सच में ये बहुत टेस्टी है। और वो दोनों का हरकत देख के अपने वो रूम से निकल जाता है और बोलता है कि इन दोनों का स्टार्ट हो गया है। और वो बोलता है किसी से सच में क्या तुम दोनों हॉनेस्ट हो जाओ और तुम बताओ कि तुम दोनों का ओपिनियन इस बारे में क्या है। नॉर्मली तौर पर तुम दोनों उनको रोकती लेकिन तुम इसमें कुछ नहीं कर रही हो। अरेल आशा सीना से बात कर रहा होता है तो अरेल की बातें सुन के वो लोग कुछ बोलती नहीं है। फिर तभी आशा बोलती है कि ऐसा लग रहा है कि क्योंकि ऐसी कानिया को ऐसी दिया के ऊपर शक है तो हैरान हो जाता है। अरेल बोलता है क्या शक? सीना बताती है कि उसके बारे में एक घटना है कि मैंने दिया को पहले इसके बारे में बताया था, मैं उस प्रॉब्लम के बारे में बात कर रही हूँ जहाँ पर हमें एक टूटा हुआ मैजिक आर्टिफैक्ट मिला था और हमें कोई कल्प्रेट नहीं मिला है। तो अथी अरेल बोलता है कि क्या तुम्हें लगता है कि तुम सोचते हो कि वही कल्प्रेट है? सीना बोलते कि नहीं, हम ये नहीं सोचते कि वो कल्प्रेट है, हम बस इसके बारे में ऐसे सोच रहे। तभी आशा बोलती है एक्चुअली बात यह है, हमें उस जगह पर एक लेटर मिला, हमें लगता है कि उस जगह पर वो लेटर उस कल्प्रेट ने छोड़ा होगा। तो वो अथी लेटर अथी अरेल को दे देती है। तो अरेल उस लेटर को पकड़ता है और बोलता है कि एक लेटर, फिर उसको खोल के पढ़ने लगता है और उसमें लिखा हुआ रहता है मैजिशियन दिया को मैजिक टावर में रिटर्न करो। अरेल बोलते हैं सीरियसली क्या अब वो हमारे मैजिशियन को लेके हंगामा कर रहे हैं? फिर आशा से बोलते हैं क्या तुमने इस लेटर को दिया को दिखाया? तो आशा बोलती है कि हाँ मैंने उसको दिखाया ये लेटर, लेकिन उस लेटर को देख के उसका एक्सप्रेशन बिल्कुल नॉर्मली था। आशा आगे बताती है कि मुझे उसके ऊपर विश्वास है, लेकिन मुझे लगता है कि उसका बिहेवियर थोड़ा अननेचुरल था। क्या दिया अरेल को ख़राब कर रही है? तो अरेल अपने मन में सोचने लगता है दिया के बारे में, बिना किसी रीज़न का ज़्यादा लॉयल रहना तो यही प्रॉब्लम है। फिर अलग से नटंकी करते हुए अरेल बोलते हैं कि मुझे लगता है कि क्योंकि मैं चार्मिंग हूँ इसलिए। तो सीना बोलते हैं कि मैं नॉर्मली तौर पे आपको छोड़ने से पहले आपको बहुत मारती है। तो अरेल बोलते हैं कि नहीं नहीं, तुम्हें मुझे मारने की ज़रूरत नहीं है। आशा भी बोलते हैं क्या सच में आप ऐसा सोचते हैं? तो अरेल फिर अपने मन में सोचने लगता है कि मैं इन लोगों को कैसे बताऊं कि मैंने उसके हार्ट को चेक किया है कि उसके अंदर गुड लाइट है, उसके अंदर कोई भी बैड इंटेंशन नहीं है, मैं इन सभी को कैसे बताऊं। फिर अरेल उन दोनों से बोलता है कि मैं समझ सकता हूं कि नोना ऐसा क्यों कर रही है, लेकिन कोई कंक्लूजन पे निकलने से पहले मैं चाहता हूं कि तुम दोनों नोना को रोको। आशा बोलती है लेकिन तो अरेल बोलता है कि मैं दिया के बिहेवियर के ऊपर नज़र रखूँगा, तो मैं चाहता हूँ कि बस तुम कुछ टाइम के लिए नोना को रोक के रखो। तो आशा बोलती है ठीक है जैसा आप कह-, कहते हैं।
फिर।
अरेल वहाँ से जाने लगता है और बोलते हैं कि दिया मुझे तुमसे कुछ कहना है। और इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर ख़त्म। और हाँ ट्वेंटी के के लिए थैंक यू. तब तक मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सायोनारा।